स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। ITI छात्रों के लिए एक और यहाँ पे परमानेंट जॉब की वैकेंसी आ चुकी है। CSIR central electronic engineering research centre, जिसे CEERI के नाम से जानते हैं, यहाँ से वैकेंसी निकाली गई टेक्नीशियन वन की पोस्ट पे। एंड ये पहला नोटिफिकेशन है 2024 का। 16 फरवरी को ही नोटिफिकेशन जारी हो गया था एंड वेबसाइट पे भी अभी अपडेट हो चुका है। इसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए, सबसे अच्छी बात ये है। एंड दूसरी बात यहाँ पे यह है कि फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, किसी एक्सपीरियंस की डिमांड नहीं की गई है। एंड थर्ड, सौ रुपये ही फीस लगनी है and S C S T O B C S C S T and P W D candidates की कोई फीस यहाँ पे नहीं लगेगी। तो आइए देखते हैं डिटेल में नोटिफिकेशन, कौन-कौन से छात्र यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे और क्या-क्या पढ़ना होगा आपको तैयारी के लिए, कैसे इसका सिलेक्शन प्रोसेस होगा। एक ही वीडियो में आपको पूरी कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। तो चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा एंड साथ में वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा, जिससे सभी तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। एंड आप ऐसी सभी अपडेट इन्फॉर्मेशन और टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं पीडीएफ पाने के लिए। हम सभी तरह के अपडेट एंड पीडीएफ वहां पे आपके साथ शेयर कर देते हैं, तो ज़रूर जुड़िएगा। एंड करंट में अगर आप देखेंगे तो NPCIL के एक लेटेस्ट अपडेट आ चुकी है, ISRO URSC के फॉर्म भरे जा रहे हैं, उसको आप लोग ज़रूर एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। साथ में Railway ALP का तो आज लास्ट डेट है एंड जल्दी टेक्नीशियन की वैकेंसी आ जाएगी। इसके अलावा भी कई सारी परमानेंट जॉब, जैसे NIOT की तरफ से आई हुई है वैकेंसी, ITI इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी आ चुकी है उत्तराखंड की तरफ से। तो जो भी कैंडिडेट जिसमें एलिजिबल हैं उसमें आप लोग फॉर्म ज़रूर फिलअप कर लीजिएगा। इसका फॉर्म भरने का वीडियो आपको आज ही मिल जाएगा, थोड़ा सा डिले हो गया बनाने में। साथ में यहाँ BEL की तरफ से एडमिट कार्ड आ चुके हैं, इंडियन आर्मी की भर्ती आ चुकी है, सभी में जिसमें आप एलिजिबल हो देख के फॉर्म भर लीजिएगा। तो ये है CSIR भर्ती का नोटिफिकेशन, जिसमें फॉर्म जो स्टार्ट होगा 23 फरवरी 2024 फ्राइडे के दिन से स्टार्ट होगा और 28 मार्च 2024 यहाँ पे लास्ट डेट होगी फॉर्म भरने की। जैसे स्टार्ट होगा मोबाइल फ़ोन से फॉर्म भरने का वीडियो आप सबके लिए हम प्रोवाइड कर देंगे, जिससे आप आसानी से अपने ही मोबाइल फ़ोन से फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे टेक्नीशियन वन ग्रेड की है in a premium R and D institute, research and development institute है। बहुत ही ज़्यादा आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगा एंड एडवांस जो टेक्नोलॉजी है ना, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे सीखेंगे। जैसे इंटीग्रेटेड जो सर्किट आईसी होती है उसके बारे में सीखेंगे, इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन ग्रुप है, वैक्यूम इलेक्ट्रो डिवाइस ग्रुप है, मतलब बहुत सारे इनके ग्रुप हैं जिसमें वैकेंसी जो है चेन्नई एंड जयपुर के लिए निकाली गई है। चेन्नई, जयपुर एंड पिलानी, तीन लोकेशन के लिए वैकेंसी यहाँ पे आपके लिए निकाली गई है। पोस्ट की बात करें तो नाम है टेक्नीशियन वन, एससी कैटेगरी में पाँच, एसटी में चार, ओबीसी में पाँच, ईडब्ल्यूएस में तीन, पीडब्ल्यूडी दो एंड अनरिजर्व कैटेगरी में नौ। टोटल 28 पोस्ट पे वैकेंसी आप सबके लिए यहाँ पे जारी की गई है। पे लेवल आपका यहाँ पे दो रहने वाला है, यानी आपका जो बेसिक होगा वो कितना है यहाँ पे उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये है। तो अगर आपका बेसिक उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये बनता है, इसमें आपका डीए, इसमें आपका एचआरए, इसमें आपके अदर अलाउंसेस, ये सारी चीज़ें मिला के एंड इसके बाद आपका जो एनपीएस वगैरह वो सब कटता है, वो सब हटा के आपको सत्ताईस हज़ार दो सौ अड़तालीस रुपये अप्रॉक्स सैलरी आएगी उस टाइम पे जब आप ज्वाइन करेंगे।
एज लिमिट एक मार्च 2024 तक मैक्सिमम 28 साल है। S C S T candidate को पाँच साल एंड ओबीसी कैंडिडेट को यहाँ पे तीन साल की छूट मिल जाएगी। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को यहाँ पे दस साल की छूट मिल जाएगी। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखना है। सैलरी आपकी अच्छी है, पे ग्रेड अच्छा है, ठीक, साथ में एज लिमिट भी ठीक ठाक रखी गई है, अट्ठाईस साल अनरिजर्व एंड ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पे है। इसके अलावा आपको वहाँ पे एकोमोडेशन भी मिलेगा। ठीक है, अगर एकोमोडेशन नहीं मिलता तो आपको हाउस रेंट अलाउंस मिलेगा, अगर एकोमोडेशन मिलता है तो आपको फिर वहाँ पे एचआरए आपका जो है सैलरी से वो डिडक्ट हो जाएगा। अब यहाँ बात करें एलिजिबिलिटी क्या मांगी गई, इसेंशियल क्वालिफिकेशन आपकी क्या रहेगी। सबसे पहली पोस्ट है देखिए टेक्नीशियन वन इलेक्ट्रो इलेक्ट्रीशियन की है। कितनी वैकेंसी यहाँ पे, तीन दो पाँच, टोटल कितनी यहाँ पे दस है। ठीक है, तीन दो पाँच दो सात दो नौ एक दस, सभी कैटेगरी में आपको वैकेंसी दिख रही है। एंड अनरिजर्व में भी तीन पोस्ट है, तो बाकी कैंडिडेट के लिए तो यहाँ भी फाइट कर सकते हैं, अपनी सीट पे भी फाइट कर सकते हैं आप लोग। टेंथ में इसमें आपका मिनिमम साइंस सब्जेक्ट के साथ पचपन परसेंट होना चाहिए एंड आपका आईटीआई होना चाहिए। एनसीवीटी या एससीवीटी दोनों कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, या टेंथ में यहाँ पे आपका पचपन परसेंट हो एंड दो साल आपके पास फुल टाइम एक्सपीरियंस हो अप्रेंटिस का, आपने अप्रेंटिस भी अगर की है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में दसवीं के बाद तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। या टेंथ में आपका पचपन परसेंट हो एंड तीन साल का आपके पास काम करने का अनुभव हो किसी मिनिस्ट्री में, किसी डिपार्टमेंट या ऑर्गेनाइजेशन में, तब भी आप फॉर्म भर सकते हैं। ये यहाँ पे एलिजिबिलिटी रखी गई है। जॉब का रिक्वायरमेंट जो रहेगा यहाँ पे आपका रिपेयर एंड मेंटेनेंस रहेगा, जो इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन रहेगा उसका। इसके बाद अगर बात करें अगली है टेक्नीशियन इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की पोस्ट है। इसमें टोटल आप देखेंगे वैकेंसी कितनी है, नौ है। ठीक है, इसमें भी सेम कंडीशन रखा गया, आईटीआई आपने इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड में अगर की है या अप्रेंटिस की है या एक्सपीरियंस है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे वैकेंसी है अगली जो है आपका कोपा ट्रेड की है। ठीक है, आप देखिए कोपा वालों की भी यहाँ पे वैकेंसी आ चुकी है, तीन पोस्ट है टोटल कोपा वालों के लिए। यहाँ पे टोटल तीन पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई है एंड ओबीसी में एक सीट है, पीडब्ल्यूडी में दो है सिर्फ। तो यहाँ पे सिर्फ ओबीसी वाले कैंडिडेट फॉर्म भर पाएंगे और जो फिजिकली बेंचमार्क डिसेबिलिटी वाले कैंडिडेट हैं, पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी, वो यहाँ पे फॉर्म भर पाएंगे। बाकी कैंडिडेट कोपा ट्रेड में फॉर्म नहीं भर पाएंगे। ठीक है, तो सिर्फ ओबीसी फॉर्म भर सकते हैं, वो भी एक सीट पे। इसमें भी सेम क्राइटेरिया मांगा गया, आईटीआई आपका कोपा में होना चाहिए या दो साल की अप्रेंटिस या तीन साल का एक्सपीरियंस हो। अगली पोस्ट है मैकेनिक आरएसी की। टोटल पोस्ट है चार, अनरिजर्व में दो है, तो सभी कैटेगरी कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं। एससी एसटी में, एससी में एक है, ओबीसी में एक है, एसटी की वैकेंसी नहीं, बट आप अनरिजर्व में अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपने मैकेनिक आरएसी ट्रेड में अगर आईटीआई किया है तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं इसमें। नेक्स्ट है वेल्डर की। वेल्डर की अनरिजर्व पोस्ट है एक, ईडब्ल्यूएस है एक, तो अनरिजर्व में एक है, सभी लोग चाहें तो फॉर्म भर सकते हैं, आप चाहे जिस कैटेगरी से हों, बशर्ते आपको अनरिजर्व में अप्लाई करना होगा एंड आपकी एज लिमिट जो है अट्ठाईस साल ही रहेगी और सौ सौ रुपये आपको फीस भी भरनी होगी, भले आप एस सी एस टी या ओबीसी कैटेगरी से हों। तो यहाँ पे भी सेम वेल्डर में आपने आईटीआई किया हो एंड पचपन परसेंट आपका मार्क्स दसवीं में हो साइंस साइड से, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं।
अब यहाँ कुछ जो हैंडीकैप्ड वाला दिखाया गया था उसमें ब्लाइंडनेस एंड लो विजन को विजुअल यानी वी एच कहते हैं, डीफ एंड हार्ड हियरिंग को एच एच कहते हैं, मस्कुलर जिसको है यहाँ पे लोकोमोटर डिसेबिलिटी उसे ओ एच कहते हैं। इस चीज़ को आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा किस कैटेगरी में वैकेंसी है एंड आपका क्या है उसमें डिसेबिलिटी। सिलेक्शन प्रोसेस थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंट है। सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आपकी स्क्रीनिंग होगी ट्रेड टेस्ट के लिए। सब जगह पहले रिटन टेस्ट होता है फिर ट्रेड टेस्ट होता है, यहाँ पहले ट्रेड टेस्ट होगा। जो ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई कर जाएंगे फिर उनका रिटन एग्जामिनेशन होगा। जो फाइनल मेरिट है आपका वो रिटन एग्जामिनेशन के बेसिस पे ही बनाई जाएगी। ट्रेड टेस्ट सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होगा। मे बी एग्जाम के टाइम पे इसको बदला भी जा सकता है, बट चांसेस हैं ट्रेड टेस्ट पहले होगा। जो आपका एग्जाम होगा उसमें तीन पेपर होंगे, पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री, जिसमें से पेपर टू एंड पेपर थ्री जो होगा वो उन्हीं का चेक किया जाएगा जो मिनिमम थ्रेशोल्ड मार्क जो पेपर वन का है उसमें प्राप्त कर लेंगे। यानी पेपर वन में आपको पास होना ज़रूरी है, नहीं तो आपका पेपर टू एंड थ्री चेक नहीं होगा। और मेरिट आपकी सिर्फ कैसे बनेगी, जो आप पेपर टू और थ्री में स्कोर करेंगे नंबर, मेरिट उसी के बेसिस पे बनेगी। पेपर वन सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होगा। एग्जाम आपका कैसा होगा, ओ एम आर बेस भी हो सकता है, सी बी टी भी हो सकता है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे। क्वेश्चन इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहेंगे। जो इंग्लिश लैंग्वेज का क्वेश्चन है वो सिर्फ इंग्लिश में रहेगा। स्टैंडर्ड क्या होगा एग्जाम का, तो टेंथ का प्लस आईटीआई या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का क्वेश्चन रहेगा इसमें, ठीक है। आईटीआई या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का क्वेश्चन इसमें रहेगा। टोटल क्वेश्चन कितने होंगे, एक सौ पचास, ठीक है। दो घंटे तीस मिनट, ढाई घंटे का आपको यहाँ पे टाइम मिलेगा, नहीं एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट आपको टाइम मिलेगा। जिसमें पेपर वन के लिए वन आवर रहेगा। इसमें मेंटल एबिलिटी टेस्ट होगा आपका, सिर्फ पचास क्वेश्चन होंगे, सौ नंबर का होगा, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ठीक है। इसे आपको यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और रीजनिंग एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग के क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे आपके, जिसके बेसिस पे आपको पास करना होगा इसे, ठीक है। पेपर टू जो होगा आपका उसमें सिर्फ तीस मिनट आपको मिलेंगे, जिसमें जनरल अवेयरनेस के पच्चीस क्वेश्चन होंगे, इंग्लिश लैंग्वेज के पच्चीस क्वेश्चन होंगे, एक एक क्वेश्चन तीन तीन नंबर का होगा, नेगेटिव मार्किंग रहेगी, वन नेगेटिव मार्क होंगे, यानी वन थर्ड का नेगेटिव मार्किंग होगा। ये एग्जाम आपका थोड़ा टफ पड़ जाएगा। पेपर टू में आपको जो है नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगी। जनरल अवेयरनेस जो करंट अफेयर्स है, जनरल अवेयरनेस वो रहेगा, और English language synonyms, antonyms and preposition, ठीक है, ग्रामर, इन सबसे क्वेश्चंस आपके रहेंगे इसमें। पेपर थ्री जो होगा आपका एक घंटे का टाइम होगा इसमें, ये आपके कंसर्न सब्जेक्ट से होगा। जैसे इलेक्ट्रीशियन है तो इलेक्ट्रीशियन, वेल्डर है तो वेल्डर, उन सबसे क्वेश्चंस रहेंगे। टोटल पचास क्वेश्चन होंगे, एक सौ पचास नंबर का होगा, वन नेगेटिव मार्किंग यानी एक नंबर कटेगा, अगर सही है तो तीन नंबर मिलेगा, अगर गलत है तो एक नंबर आपका कट जाएगा। ये है पेपर थ्री। तो पेपर टू और थ्री जिसमें नेगेटिव मार्किंग है, इसी से आपकी मेरिट बनेगी, इसी से आपका सिलेक्शन होगा। लेकिन ट्रेड टेस्ट और पेपर वन आपको क्वालिफाई करना जरूरी रहेगा। अब क्वालिफाइंग मार्क्स कितना रखा गया है वो यहाँ पे इन्होंने नहीं बताया है, ठीक है।
बाकी एज लिमिट में रिलैक्सेशन एस सी एस टी को पाँच साल, ओबीसी को तीन साल का मिल जाएगा, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को दस साल का एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगा। एंड यहाँ पे एक चीज़ और देख लीजिएगा आप लोग, बेनिफिट है कुछ यहाँ पे काउंसिल सर्विस का, जैसे T A, D A, H R A, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको जो मिलती हैं गवर्नमेंट की तरफ से वो सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। मेडिकल बेनिफिट आपको मिलेगा, मेडिकल एक्सपेंस का बेनिफिट मिलेगा, एल टी सी मिलेगी हर साल आपको कुछ घूमने वूमने के पैसे देती कंपनी फैमिली के लिए, वो सब आपको यहाँ पे फैसिलिटी जो है दी जाएगी, ठीक है। बाकी आप न्यू पेंशन स्कीम से यहाँ पे कंसीडर किए जाएंगे। ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे जो फॉर्म भरने की क्लोजिंग डेट है उसी पे आपका एज लिमिट, क्वालिफिकेशन सब कुछ माना जाएगा। मतलब 28 मार्च तक अगर आपका रिजल्ट आपके हाथ में आ जाता है तो आप फॉर्म यहाँ पे भर सकते हैं इसमें, ठीक है। ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। फॉर्म अप्लाई अगर आप इंटरेस्टेड हैं करने में तो एक बार लिख दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, आपको फॉर्म अप्लाई करने का वीडियो हम प्रोवाइड कर देंगे स्टेप बाय स्टेप। तेईस तारीख से जैसे फॉर्म ओपन होगा सुबह साढ़े नौ बजे आपको फॉर्म अप्लाई का वीडियो मिल जाएगा। एंड इसके बाद इसकी डिटेल सिलेबस पे भी एक अलग से हम वीडियो बना देंगे। और सौ रुपये का आपको जो है यहाँ पे फ़ीस पे करना होगा, ठीक है। फ़ीस आपको सौ रुपये की पे करनी होगी। यहाँ पे ये दिया हुआ है ऑलरेडी, आप ऑनलाइन पेमेंट से नेफ्ट या बैंक ट्रांसफ़र, नेट बैंकिंग किसी भी चीज़ से इस अकाउंट में आपको फ़ीस पे करनी होगी। तो ये सारा प्रोसेस हम आपको स्टेप बाय स्टेप बता देंगे। S C S T, P W D, women candidate, इन सब की यहाँ पे कोई फ़ीस नहीं लगेगी। ये सभी ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं जिनको आपको रखना होगा अपने पास। एक पीडीएफ में रखना है, पंद्रह एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि इनको एक साथ आपको स्कैन करके रख के फिर इससे अपलोड करना होगा। कोई हार्ड कॉपी आपको सेंड नहीं करनी। यही था कंप्लीट नोटिफिकेशन। आई होप आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर कोई भी डाउट रह जाता है आपका तो एक बार कमेंट करके बताइएगा, ज़रूर हम कोशिश करेंगे पूरा वहाँ पर आपकी हेल्प करने की। ज्वाइनिंग आपको जो मिलेगी पिलानी राजस्थान, जयपुर या चेन्नई में मिल सकती है। एंड एग्जामिनेशन सिटीज़ अभी इन्होंने डिस्क्लोज नहीं किया, लेकिन इतना तय है कि ट्रेड टेस्ट जो आपका होगा, जो ट्रेड टेस्ट होगा वो इन्हीं जगहों पे होगा, जयपुर या चेन्नई में ही होगा, पिलानी पे ही हो सकता है, तो वहाँ आपको जाना पड़ेगा। एंड रिटन टेस्ट का भी पूरा चांसेस है कि इन्हीं दो लोकेशंस पे कंडक्ट कराएंगे। बाकी जैसी कोई अपडेट आती है तो हम आपको ज़रूर देंगे। Thank you.